लक्ष्मी जी की एनर्जी है, उसने तीन अवतार लिए थे। मैंने आपकी बुक में ये समझा कि वो एज राधा भी राधा भी वही थी, द्रौपदी भी वही थी, रुक्मिणी भी वही थी। तो ये कैसा मैथमेटिक्स है सर?
हाँ, तो ये क्या है कि जैसे हमने कहा ना कि जब हम परमात्मा से परम परमात्मा से हायर सेल्फ एक्सपेंड हो रहा है तो विपरीत बनते जा रहे हैं, तो विपरीत में कई छोटी आत्माएं आती है ना, उन छोटी आत्माओं में कितनी एनर्जी से आ रही हैं। अगर बहुत ज़्यादा एनर्जी लेके आ रही हैं तो हम उन्हें सीता के रूप में देखेंगे, हम उन्हें राधा के रूप में देखेंगे, हम उन्हें द्रौपदी के रूप में। और ऐसा होता है जो एकदम जो नज़दीकी जो भगवानों की आत्माएं होती हैं वो कई बार दो आ जाएंगी एक ही जीवन में। यहाँ तीन आ गई थी, तीनों एक टाइम पे थी और तीनों लक्ष्मी जी की आत्मा थी। अभी इस वक्त भी हमारे बीच में हैं ऐसी आत्माएं, कई छोटी आत्माएं जो विष्णु हैं, कई छोटी आत्माएं जो लक्ष्मी हैं, हैं ऐसी। मगर क्योंकि कलयुग है, शायद इतनी लाइट लेकर नहीं आई है, तो हम उन्हें कभी-कभी पहचान नहीं पाते। ये एक बड़ा सत्य है कि सब मनुष्यों की आत्मा में भगवान है। कुछ में लक्ष्मी हो सकती है, काफ़ी कम है जहाँ लक्ष्मी है, मगर कई और ब्रह्मांडों से आई है, उन भगवानों का हमें पता ही नहीं। वो भी तो भगवान है ना दूसरे ब्रह्मांडों में, वो भी लक्ष्मी की लक्ष्मी जी की जैसे हैं। पूरे कितने ब्रह्मांड हैं, वहाँ से पृथ्वी में ये चेंज आ रहा है तो कई आत्माएं आ रही हैं। तो हम सब के सब ही दिव्य आत्माएं हैं, सबके सब एक महालक्ष्मी जी का रूप है, सबके सब एक महासरस्वती का रूप है, सब अपन अपना जो पूर्ण आत्मा, अपनी पूर्ण आत्मा है वो डेफिनेशन बाय डेफिनेशन पूर्ण है। तो उसके गहरे गहरे रूप हैं, खाली अपने आप को जानना है मैं कौन हूँ। आप वही हैं जिसकी आप पूजा करते हैं। इससे आपको अहम नहीं आना चाहिए, क्योंकि अहम E equals to M C square में अहम मैटर में आता है, अहम लाइट नहीं है। तो आपको अगर एनर्जी बनना है तो अहम को पूरा डिसॉल्व करना है। अगर मैं देखूं कि मैं परमात्मा हूं, मैं सब में हूं, सब परमात्मा हैं, मैं भी हूं वो भी हैं, मैं उनसे बड़ा नहीं हूँ, मैं उनसे छोटा नहीं हूँ, सब लाइट है, सब जगह लाइट है। तो कहाँ रहेगा अहम, कहाँ रहेगा ईगो, कहाँ रहेगा जब जो यहाँ पर रिकॉर्डिंग कर रहे हैं हमारे कैमरामैन, वो परमात्मा है, सभी परमात्मा है।